जैसा कि आज हम आपको बताएँगे सिर दर्द में सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली दस अच्छी दवाइयाँ कौन सी होती हैं, जो सिर दर्द में या बदन दर्द में उपयोग किया जाता है। आज हम इसी के बारे में आपको बताएँगे। किस दर्द पे कौन सी मेडिसिन देते हैं या दिया जा सकता है या डॉक्टर हमें देते हैं, आज हम इसी के बारे में आपको बताएँगे। या हम खुद से भी कौन सी मेडिसिन ले सकते हैं। जैसे कि पहले मेडिसिन की बात करें जो है हमारा पैरासीटामॉल, इस टेबलेट का उपयोग काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। दर्द हुआ या बुखार हुआ उसे कम करने के लिए मेडिसिन दिया जाता है। टेबलेट आपको 500 सौ और साढ़े छः सौ एम में मिल जाएगा आसानी से। अगला मेडिसिन है हमारा आइबुप्रोफेन दो सौ एम जी और चार सौ एम जी दोनों में आता है। छोटे बच्चों के लिए दो सौ एम जी, बड़ों के लिए चार सौ एम जी। इस मेडिसिन का काम होता है पेन किलर, यानी बुखार और दर्द में इस टेबलेट का उपयोग कर सकते हैं। अगला हमारा मेडिसिन है एस्प्रिन। किसी प्रकार का सर दर्द हुआ या बदन दर्द हुआ तो उसमें उपयोग किया जाता है एक टेबलेट। अगले मेडिसिन की बात करें जो हमारा डाइक्लोफेनिक, ये शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा हो, पेन हो रहा हो, उसमें लिया जा सकता है। ये हंड्रेड एम जी, पचहत्तर एम जी और पचास एम जी में आता है और यह इंजेक्शन फॉर्म में भी आता है, यानी पेन यानी दर्द को कम करने के लिए इस ड्रग का उपयोग किया जाता है। अगला टैबलेट है हमारा निमेसुलाइड, जो कि दर्द और बुखार को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। एक टैबलेट लिया जाता है। ये टैबलेट दर्द और बुखार को कम करता है। अगला हमारा है कीटोरोलैक टैबलेट, यानी कीटोरोलैक टैबलेट का उपयोग जब किया जाता है जब किसी के दांत में दर्द हो रहा हो, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा हो, उस समय इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। यह दर्द को कम करने वाला दवा है। अगला टैबलेट है हमारा नेप्रोक्सिन। नेप्रोक्सिन टैबलेट का उपयोग जब किया जाता है जब किसी के सर में बहुत तेज़ दर्द हो रहा हो या किसी कारणवश आपके सर में बहुत तेज़ दर्द हो रहा हो, उस समय नेप्रोक्सिन टैबलेट का उपयोग किया जाता है। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड एंड डाइक्लोफेनिक, इस टैबलेट का उपयोग जब किया जाता है जैसे कि एक्सीडेंटल केस हुआ या आपके शरीर में बहुत तेज़ से कहीं दर्द हो रहा हो, जैसे यानी एक प्रकार से शरीर में कहीं भी किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा हो, उसमें भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। या आपको इंजेक्शन फॉर्म में भी मिल सकता है, जो कि दर्द को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए है। अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें।